तो ये मानो देह जो हमको आराम से मिल गया है और भूले पन में हम समझते हैं ठीक है ठीक है जन्म नहीं किया अगले जन्म में कर लेंगे अरे पर अगले जन्म में तुम गदे बन गए तो कैसे कर लोगे केवल मानो देह में ही भी नए करने का अधिकार है नमा अनुशम बिना न्यत्र तत्पक ज्ञानंतु लभ्यते स्वर्गो आले बड़े अच्छे अच्छे शरीर है बड़ी यहां ज्ञान शक्ति है बड़ी बड़ी पावर है अगनी वगैरा के पास लेकिन वे साधना नहीं कर सकते तेवल भोग भोग है अर्थात हम अगर गौवर्मेंट से किसी सेट से कर्द ले लेते हैं एक लाख का एक करोड़ का तो फिर हम ब्यापार करके दो करोड़ चार करोड़ दस करोड़ अर्बो हो बड़े बड़े खरपती हो जाते हैं उनसे पूछो प्रारंभ कैसे किया था करजा लेकर तो ऐसे ही इस मानो देह से हम देवताओं के भी बहुत आगे जा सकते हैं सदा को आवागमन ही समाप्त कर सकते हैं दिब्य ज्यान दिब्य आनंद पा सकते हैं साधना के द्वारा तो यी मानो देह बहुत ही दुरलब बस्तु है सुरई रपिबान छितम देवता लोग पहले तो बड़ी साधना किया भोले आदमी ने और स्वर्ग गया जब वहां कहाल देखा कि यरे रे तो हमारे उसी मृत्य लोग की तरे हैं यहां भी कामनाएं पीछा नहीं चोड़ रही हैं यहां भी लोभ हैं यहां भी एक से आगे क्लासेज हैं यहां भी इर्ष्याद्वेश हैं यहां और विशेवासनाएं बल्वती हैं एक बार ब्रह्मा के पास देवता मनुष्य राक्षस तीनों बच्चे गएं और कहा पिताजी हम लोगों को कुछ उपदेश दीजिए तो उन्होंने उपदेश दिया तीनों की वोर देखा और कहा दा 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 और चले गए हो गया लक्ष्य अब सब परिशान यह क्या किया पिताजी ने खादी दा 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 कही दिया अपने अपने गुर्वों के पास गये सब कोई ब्रहस्पती के पास गया कोई शुक्र आचार्ज के पास सब अपने अपने आचार्जों के पास पूछने गए को उन्होंने अर्थ बताया देवताओं से कहा तुमसे कहा है दाम्यत और मनुष्यों से कहा है दत और आच्छसों से कहा है दयाद्वम ब्रहदार नकोपन शत्नी मंत्र है पास दो एक दो तीन क्या मतलब देवता लोगों से कहा तुम लोग बड़े बिशय हो रहे हैं बड़े बड़े आश्वाराम के सामान है स्वर्ग में न रे इंद्रियों पर दमन करो ये चार दिन का है खिलोना छिन जाएगा और मनुष्यों से कहा ए तुम लोग पैसे में बहुत आ सकते हो अगर गुरुजी ने भी तुम्हारे कल्यांस के लिए कहा ये पर्मार्थ में लगाओ भगवान के निमित्य लगाओ तनमन्धन तो ये गुरुजी भी बस पैसे की बात करते हैं अरे पैसे को छोड़ के कोई बात करो हम लोग तो पैसे के लिए ही दिवाने हैं सारी पाप पैसे के लिए करते हैं 99% हम लोगों के पाप पैसे के लिए होते हैं जूठ बोलो बात बनाओ 420 करो एक दूसरे को ठगो देश छोड़ के भागो इंगलेंड अमरिका कनादा जाओ पैसा पैसा यह यह पैसा जानतू इसका एक परियाई बाकी शब्द है अर्थ अर्थ मनें पैसा भन तो अर्थ में नए समास हो गया तो उसका एक शब्द बन गया अनर्थ क्या मतलब मतलब अर्थ से अनर्थ होता है अर्थो नर्थस से कारणम यह धन अगर थोड़ा भी अधिक मिला तो मनुष्च को मनुष्च नहीं रहने देता इसी लिए कुंती ने बर मांगा था भगवान से भिपदस्चन्त नस्षष्वत्त मराज हमको संसार का अभाव दो संसार न दो क्यों जन्मै श्वर्जशुत श्री भिरेधमान मदफ्कुमान नईवार्यत्यविदातुम्वै क्वामकिंचन गोचरम तुम निर्बल के बल हो साधन हीन के साध्य हो अकिंचन के सर्बस्त हो किंचन भी मेरे पास हुआ चोटी चोटी चीज़ आप कितने पढ़े हैं हाई स्कूल आप कितने पढ़े हैं जरजा चार हम तो हाई स्कूल हैं इसे में पढ़ा प्रिबोर हैं भगल वाले से पुछा आप कितने पढ़े हैं निकाम डिलिट हैं है है डिलिट है कि चक गए और अधिक हो गया अगर तो छुद्र नदी भरी चल उत्राई जैस थोरे धन खल बाउराई थोरे धन अरे ये थोरे तो है क्या है और इसके जाने में कोई देर भी नहीं लगती आईसी चीज नहीं है हमेशा रहेगी जी जो है सो है कम से कम ये लक्ष्मी किसी की नहीं है आईसी भागती है हाँ चा हुआ अरे शेर डाउन हो गया मर गए और सबसे बड़ी बात के एक जितनी देर ये रहेगी लक्ष्मी संपत्ति तो नहीं कोई अस जनमा जग माहीं प्रभूता पाई जाही मद नहीं इसद्ये कुंति बर्मांगती है एक आठ पकीस एक आठ चबिस अर्थस्य साधने सिद्धे उतकर्षे रक्षणे व्यये नाशो पभोग आयासश चिंता ओत्रासाः भयं निल्णाम जो है इसके कमाने में परिश्रम खाना पीना इस्त्री पती बाप बेटा सब बाड में जाए पैसा पैसा अरे भाव गिर गया रात रात बर जाग रहा है और आ गया पैसा अब क्या करें इसका अब क्या करें कहां लगाने कि चौग न हो जाए और इसकी रक्षा करें डाका पड़ जाएगा अरे जितना बड़ा आदमी है उसको मारने को लोग तके रहते हैं उसके आगे पीछे डिफेंस में लोग बैठे रहते हैं और आजकर तो वो बुरा हाल है कि पोस्ट वालों का भी यह हाल है एक MLA से ले करके प्राइम मिनिस्टर तक भै भै खर्च करने में अरे बेटा है मांग रहा है अरे तो बेटा है मांग रहा है ऐसे देते जाए हम तो पर हमारा कतम हो जाएगा न बेटा अभी तुम छोटे हो साइकल से काम चलाओ पैसा नहीं खर्च करना चाहेता वो बढ़ता जाए घटे न ग्यारा तेइस सत्रा भागवत बाडमीक जी ने कहा सरवेक्षयांता निचया सुनो दुनिया वालो जितने संग्रह किये पैसे वाले हो इसका अंत एक दिन होगा कान खोल कर सुन लो पतनांता समुच्छ रहा सब उत्थान का पतन होगा हमेशा प्राइमिनिटर नहीं रहोगे अरे शरीर ही नहीं रहेगा हमेशा संसार की कौन कहें संयोगा विप्रयोगा अंता हा हर संयोग का वियोग होगा होगा होना पड़ेगा जुड़गा पैदा हुए हो थोड़ा थोड़ा अंतर हुगा था जब मरोगे तो फिर अंतर होगा हजी हम एक साथ धैर खाएंगे तो भी एक साथ मरोगे नहीं अंतर होगा और मरने के बाद फिर क्या होगा पता है तुम अपने कर्म के अनुसार उधर जाओ नरक में अब तुम जाओ स्वर्ग में अब तो होगे अभी योग मजबूरिये क्या करें अमरनान तंच जीवितम जब पैदा हुआ है तो मरेगा कोई नहीं बचेगा रिशी मुनी जोगी ग्यानी कोई हो जातस्य ही ध्रुव मृत्यूर ध्रुवम जन्म मृतस्य का दो सत्ताइस गीता तो हमने गलती से अपने को देह माना और इस संसार में आनन्द मिल जाएगा ये निश्चय करके धन के पीछे भागे और हुआ क्या बिंदेत भूयस तात एव दुख्कम सुख मिलने की कौन कहे और दुख मिला लेकिन हिम्मत नहीं हरे देखो संसार में लोग कहते हैं कि एक बार बिल्ली ने गरम गरम दूद में मुह डाल दिया तो उसका मुझल गया विचारी का तो उसके बाद उसने जहां जहां मठा भी देखा तो पहले फूख के उसने समझा आहां गरम नहीं है फिर पिया और हम लोग कितने बेहया हैं अनंत जन में बीट गए रिहरसल में अब की सुख मिलेगा अब की मिलेगा अब की मिलेगा जरा अब ये हो जाए हैं में हो जाए रे हो तो गए जी नौकरी नहीं मिल लएए नौकरी मिल गई हैं अब सुख मिलेगा अरे क्या हुआ हो हमसे आगे हो है रोड डाटता है हमको हमारा बास एक बीबी आ जाए तो सुख मिल जाएगा बीबी आ गई हैं अरे बीबी आ गई है इसी भयानक बीबी है चंडी मर गए यहीं कहते कहते लेकिन लेकिन यह डिसीजन लेके नहीं मरें अब की बार हम आएंगे तो यह मेरा है यह नहीं मानेंगे तो वो मेरा है यह मानेंगे यह डिसीजन नहीं सब से बड़ा आश्चर है यह सबस्क्रित सबस्क्राइब भ्रत सबस्क्राइब प्रिप्सक्राइब कर दो झाल